जय हिंद बच्चों, जिस घड़ी का हमें बेसब्री से इंतजार था, अपनी प्रिपरेशंस को बूस्ट करने का वो समय जिसका इंतजार था वो आ चुका है बेटा। जी हाँ, सैंपल पेपर रिलीज हो चुके हैं 2024-25 के। अब सब कुछ लाइंड अप हो चुके हैं बेटा, जैसा कि हर साल होता है। यानी अगर हम देखें तो टाइम टेबल जैसा हमारा पिछले साल के हिसाब से देखा जाए बेटा कि बोर्ड का एग्जाम कब होगा, तो ऑब्वियसली 15 फेब से हो सकता है कि टेंटेटिव डेट्स हम मान लें कि 15 फरवरी से रखना है। उस हिसाब से टोटल हमारे पास अप्रॉक्स अगर September को काउंट करें तो 5 मंथ्स और कुछ 9 टू 10 डेज बचे हैं, और अगर September को काउंट ना करें बेटा तो 4 मंथ्स और कुछ 9 और 10 डेज बचे हैं आपकी प्रिपरेशन को फाइनल बूस्ट देने के लिए। इसी जर्नी को कैसे स्टार्ट करना है, क्या रहनी चाहिए आपकी पूरी प्लानिंग, क्या कैसे आपको तैयारी करनी चाहिए, मैथ्स को कितना टाइम देना चाहिए, आपको हर मंथ वाइज डिटेल में क्या करना है। मान लीजिए September में आप जिस प्लेस पर जिस पोजीशन पे खड़े हो उसको बूस्ट करके अक्टूबर में क्या करना चाहिए, अक्टूबर कंप्लीट हुआ तो नवंबर में क्या टारगेट सेट करना चाहिए, क्योंकि ये सारी की सारी चीज़ें बेटा आपको प्लानिंग आज ही यानी इसी मंथ में, इसी वीक में, या फिर 1 से 2 दिन का अंतर डेज लेकर के बेटा अपने आप को रिलैक्स रख करके पूरी प्लानिंग कैसी होनी चाहिए ये आप सेट कर लो। कुछ हिंट, कुछ आ, आपकी गाइडेंस मैं भी आपके लिए लेकर के आया हूं, इसको देखो और अपनी पूरी की पूरी प्लानिंग, पूरी जर्नी जो होने वाली है उसको डिसाइड करो बच्चा, क्योंकि अब वो समय आ चुका है कि अगर तुमने 4 से 5 महीने जम के मेहनत कर लिया तो तुम तुम्हारे रिजल्ट से पहचाने जाओगे बेटा। अब वो समय आ चुका है कि जब तुम्हारी मेहनत ही तुम्हारी पहचान बनेगी बेटा। अगर तुमने इस टाइम को, मेहनत को यूटिलाइज कर लिया तो गारंटी देता हूं कि जब जब तुम उस किसी भी हैप्पीनेस वाले फेज में रहोगे तो सिर्फ ये याद करोगे बेटा कि 10th में मैंने इतने महीने जम के मेहनत किया था। किसी भी कंपटीशन में जब पार्टिसिपेट करने जाओगे तो 10th वाला बोर्ड आपका रिजल्ट आपको मोटिवेट करेगा कि 4 महीने बचे थे और उसमें मैंने उस एग्जाम को फोड़ डाला था। अगर आज तुमने वो मेहनत कर ली बेटा, अगर आज वो तुमने मेहनत कर ली तो तुम्हारे पेरेंट्स की आंखों में वो सपने जग जाएंगे जिसके लिए जिस जो सपने उनकी आंखों में मर चुके होंगे। अगर तुमने ये 4 महीने 5 महीने बर्बाद किया तो तुम्हारे साथ तुम्हारी लाइफ के वो फेज चले जाएंगे जब तुम्हें याद करने के लिए तुम्हारे पास 10th की कोई मेमोरीज नहीं रह पाएगी। दूसरा, तुम्हारे पेरेंट्स के सारे सपने खत्म हो जाएंगे क्योंकि उन्होंने प्लान कर रखा है कि मेरा बच्चा जब 10th में इतना रिजल्ट लाएगा या इतना एफर्ट डालेगा तो मैं उसके अकॉर्डिंगली उसको उस प्लेस पर, उस पोजीशन पे पहुंचाने का ट्राई करूंगा। बेटा तुम्हारे एक डिसीजंस पर पूरी कम से कम आने वाली 2 से 3 जनरेशंस पूरी डिपेंड रहेंगे बेटा, क्योंकि अगर तुमने 10th में अच्छा स्कोर किया तो तुम अच्छे कॉलेज में जाओगे, अच्छे कॉलेज में जाओगे तो तुम्हारी जनरेशन अपने आप अच्छी होगी और आने वाली जनरेशन भी आपके लिए एकदम बेनिफिट बेस्ट होने वाली है। प्लस आपके पेरेंट्स के सपने भी एक नंबर हो जाएंगे, यानी आपके पेरेंट्स की जनरेशन, आपकी जनरेशन और आपके बच्चों यानी आने वाला जो फ्यूचर जनरेशन है, ये तीनों के तीनों जनरेशन सिर्फ आप पर डिपेंड है बेटा, और वो डिपेंड इन चार से पांच महीनों में होगा। अगर तुमने इस चार से पांच महीनों को बर्बाद कर दिया तो लिख करके ले लेना, ना सोसाइटी तुम्हें जीने देगी, ना सोसाइटी में कहीं पर कोई प्लेस मिलेगा। अब ये मत सोचना कि मेरे मार्क्स नहीं आएंगे तो आ, आ, मेरी लाइफ क्या होगा। नहीं बेटा, मार्क्स तुम्हारी कैपेसिटी नहीं डिसाइड करता, मार्क्स तुम्हारी एबिलिटी को डिसाइड नहीं करेगा। class 10th के जो मार्क्स है वो कहीं तुमसे पूछे नहीं जाएंगे, लेकिन एक चीज जरूर पूछी जाएगी, वो है तुम्हारी डिसिप्लिन। एक चीज जरूर पूछी, पूरी पूछी जाएगी बेटा, वो है तुम्हारी मेहनत। एक चीज जरूर बोली जाएगी, जरूर उसके बारे में बात की जाएगी, वो तुम्हारे रेगुलस प्रैक्टिस, रेगुलस मेहनत के बारे में। लोग तुम्हारे बारे में याद करेंगे कि वो बच्चा बहुत मेहनती था। ये सारे जो छोटे छोटे टर्म्स हैं ना बेटा, ये लाइफ में हर मोमेंट पर काम देंगे। ये सोचो कि तुम्हारे रिजल्ट्स के बात पर बात करने के लिए मैं आया हूं। हाँ बेटा, तुम्हारी लाइफ में पाँच से दस परसेंट जो रिजल्ट्स है ना, वो डेफिनेटली आपको प्रोग्रेस दे सकते हैं, डेफिनेटली आपको बता सकते हैं, कुछ अहमियत रखते हैं पाँच से दस परसेंट, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं। नाइन्टी परसेंट आपके एफर्ट्स, नाइन्टी परसेंट आपके डिसिप्लिन, नाइन्टी परसेंट आपके मेहनत और नाइन्टी परसेंट आपकी जिद बेचा बच्चा, इन सभी का जो पॉइंट है ना, ये आपकी लाइफ में इंपैक्ट डालेगा, ये आपकी लाइफ को बदलेगा, ना कि मार्क्स। तो मार्क्स पर नहीं जाना है बच्चा, मार्क्स कितने आ रहे हैं कितने नहीं उसको तो बढ़ाना है। मार्क्स कभी कम आ जाते हैं कभी ज़्यादा आ जाते हैं, उसके बेसिस पर अपने आप को डिमोटिवेट नहीं करना है बेटा, क्योंकि हमारी लाइफ अभी तो स्टार्ट हो रही है। एक ऐसा गोल्डन फेज है जिस पर अलग अलग डायरेक्शन निकलेंगे। अगर तुमने एट्टी परसेंट से ज़्यादा लाया तो हो सकता है तुम्हारे पेरेंट्स किसी और डायरेक्शन में डाल दें, हो सकता है तुमने नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा लाया तो तुम कुछ भी करके पेरेंट्स तुम्हारे अच्छे कॉलेज में डाल देंगे, तुम्हारी लाइफ अच्छी बढ़ जाएगी। तुमने फिफ्टी, सोचो तुम फिफ्टी सिक्सटी परसेंट से कम लाओगे, तुम्हारे पेरेंट्स सोचेंगे चलो एक काम करते हैं किसी नॉर्मल कॉलेज में डाल देते हैं, एटलीस्ट बच्चा ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ले, फिर देखेंगे क्या करना क्या नहीं। यानी ये चार से पांच महीना तुम्हारा फ्यूचर भी डिसाइड होगा। तो एक ऐसा ROADMAP जो सिर्फ और सिर्फ आपके इस 10th के बोर्ड के ट्वेल्थ के मार्क्स या 10th के रिजल्ट को नहीं नाइन्टी नाइन हंड्रेड परसेंट पहुंचाना है, ये पहुंचाना है आपकी लाइफ को भी। तो एक्सेल करो अपने आप को। मैंने बोला ना हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं होता बच्चा, इसलिए नाइन्टी नाइन परसेंट टारगेट सेट किया है। हंड्रेड परसेंट अपने आप को पहुंचाओ, लेकिन एटलीस्ट नाइन्टी नाइन परसेंट पर भी स्टैंड कर लोगे तो भी जिंदगी की हर उस सक्सेस का तुम हिस्से हिस्सेदार बनोगे बेटा, जिसके लिए तुम कैपेबल हो। तो हमारी पूरी जर्नी कैसे होने वाली है, इस 10th को कौन से महीने में क्या करना है क्या नहीं, इन सब का मोरल तभी स्टार्ट होगा, ये सब चीजें तभी होगा जब तुम्हें अपने अंदर से ये जिद बनानी होगी। अब बस बहुत टाइम वेस्ट कर लिया, अब कुछ नहीं करना है, अब सिर्फ और सिर्फ अपने लिए जीना है, अब सिर्फ और सिर्फ अपने लिए मेहनत करना है। बंद हो जाओ एक कमरे में, बैठ जाओ, ताला लगा लो, स्कूल जा रहे हो, अगर स्कूल तुम 100% जा रहे हो बेटा, तो हो सकता है स्कूल में तुम्हारा सिर्फ कॉपी या ये चीजें बुक करवाए, कंप्लीट करवाएंगे, मत जाओ बच्चा। तुम 50% स्कूल जाने तैयार करो, 50% बंद करो। पेरेंट्स अगर बोलते हैं कि डेली स्कूल क्यों नहीं जा रहे हो, स्कूल वाले टीचर बोलते हैं मार्क्स काट लूंगा, कुछ नहीं करेंगे ना तुम्हारे मार्क्स कट होगा ना कुछ भी होगा। पेरेंट्स बोलते हैं उनको बताओ कि स्कूल में आ, पापा मम्मी अगर मैं स्कूल में जाता हूँ या जाती हूँ, मैं उतना एफर्ट नहीं डाल पा रही हूँ, मुझे सेल्फ स्टडी पर टाइम देना है, क्योंकि अगर मार्क्स इंप्रूव हो सकते हैं तो वो तुम्हारी सेल्फ स्टडी, अगर कुछ हो सकता है तो वो तुम ही हो बच्चा जो तुम अपने आप के लिए कर सकते हो। और उसमें सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि खुद बैठ करके पढ़ाई करना। अगर अब तुम चार घंटे पढ़ते हो तो डबल कर दो, आठ घंटे का टारगेट सेट रखो, दस घंटे का टारगेट सेट रखो, लेकिन याद रखना कि सात घंटे की प्रॉपर नींद होनी चाहिए। छह से सात घंटे की प्रॉपर नींद लो बच्चा, उसके बाद जितना टाइम मिलता है सिर्फ पढ़ाई पर फोकस करो। चार महीना मेहनत कर दो बच्चा, चार महीना मेहनत कर दोगे जिंदगी के हर उस सक्सेस को जियोगे, वरना तुम हर उस मोमेंट पर अपने आप को इतना डिमोटिवेट करोगे ना, जब लाइफ में तुम्हारे कलीग्स, तुम्हारे दोस्त जो आज टेंथ में मेहनत कर रहे होंगे, जब वो उस मुकाम पर पहुंचेंगे तो वो तुम्हें लगेगा काश मैंने भी मेहनत कर दिया होता तो मैं भी आज इनके साथ होगा। जब वो अलग अलग फ्लाइटों में अलग अलग जगहों पर जाएंगे, उड़ेंगे, उनके ड्रीम्स उड़ रहे होंगे, उनको पंख लग चुके होंगे बच्चा, हर वो लाइफ स्टाइलिश लाइफ जी रहे होंगे, उस मोमेंट पर आपको रियलाइज़ होगा कि अगर मैंने भी मेहनत कर लिया होता तो आज भी मैं अच्छे कॉलेज में जा कर के अच्छी पोजीशन, अच्छे प्लेस, अच्छी लाइफ जी सकता था। ये सब वो मौका आ चुका है बेटा, डिसाइड कर लो, जिद बना लो और अपने आप को एक कमरे में बंद कर लो कि नहीं अब कुछ भी होगा, निकलूंगा तो चार महीने के बाद ही जम के मेहनत करूंगा। क्या मेहनत करनी है, कैसे करनी है, आइए उस पर बात करते हैं बच्चा। पहला पॉइंट कि आपका September ये महीना कैसा रहने वाला है बच्चा, इस पर पहले दो तीन चीजों पर कमांड बनाओ। सबसे पहली बात आपको ये डिसाइड करनी है कि सर मैं किस प्लेस पर खड़ा हूं, यानी किस पोजीशंस पे खड़ा हूं, ये डिसाइड करने के लिए आप अपने प्लेस को यूटिलाइज करो, प्लेस को पहचानो, आप रिकॉग्नाइज करो कि मैं किस प्लेस पर हूं, किस पोजीशंस पर मैं स्टैंड कर रहा हूं, किस प्लेस पर मैं स्टैंड कर रहा हूं। मतलब कहने का मतलब है बच्चा कि सपोज करो कि आप मैथ्स में कितना चैप्टर पीछे हो चुके हो, आप कौन से सब्जेक्ट्स में पीछे हो, कौन से सब्जेक्ट्स में ज़्यादा हो, कम हो, ये सारी चीज़ें पहले अपने आप को अंतर मन से एकदम अन, अपने अंदर की झांक करके देख लो कि मेरी वीकनेस क्या है बेटा। ओवरऑल आप अपनी वीकनेस को पहचानो कि मेरी वीकनेस क्या है। अब वो टाइम आ चुका है और आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है बेटा, क्योंकि आपके साथ साथ September में ये हाफ ईयरली का भी एग्ज़ाम होने वाला है बच्चा, तो साथ में ये हाफ ईयरली एग्ज़ाम भी हाफ ईयरली एग्ज़ाम भी खड़ा हुआ है बच्चा। इसके लिए तुम्हें वो डिसाइड भी करना होगा कि सर हम किस तरीके से अपनी स्ट्रेटजी को प्लान करें। इसके लिए तुम्हें एक चीज़ करना पड़ेगा, पहले वीकनेस और आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है ये पहचानो, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ध्यान रखना बच्चा, कि सबसे जरूरी बात होती है कि अब वो समय आ चुका है, अब वो समय आ चुका है जो आपके वीकनेस है उसको कुछ दिन के लिए साइड करो। सपोज करो मैथ्स आप पढ़ाई कर रहे हो और मैथ्स में आ रहा है आपके पास 10 चैप्टर, लेकिन बच्चा उसमें से 2-3 चैप्टर्स आपको वीकनेस पॉइंट मतलब वीक हैं, बहुत ज़्यादा वीक है, आपने बहुत प्रैक्टिस कर लिया है, बहुत मेहनत कर लिया, फिर भी नहीं आ रहा है। ध्यान से सुनना, एक, एक होता है कि पढ़ाई नहीं है और एक होता है कि बहुत पढ़ाई कर ली है उस चैप्टर का, लेकिन बहुत टेंशन रहता हूँ, डिमोटिवेट रहते हैं, लेकिन वो समझ इसलिए क्योंकि वो समझ में ही नहीं आता, क्वेश्चंस उसके प्रैक्टिस हो ही नहीं पाते। तब अभी वो टाइम है बच्चा जब उसको साइड कर लो। साइड इन द सेंस का मतलब उसके बस 2-4 क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते रहो। अगर बाय द वे तुम्हारे हाफ ईयरली में उन जो चैप्टरों से 1-2 मार्क्स छूट भी जाता है, मत घबराना बच्चा, क्योंकि हमें अपने ऊपर विश्वास रखना है, बिलीव रखना है। अगर मैं उसको लेके चला तो बचे हुए स्ट्रॉन्ग के जो 80% चैप्टर है ना वो भी कंफ्यूजन में आ जाएंगे बच्चा, और तुम चाह करके भी, तुम चाह करके भी अच्छे रिजल्ट्स नहीं ले पाओगे। तो सबसे पहला काम कि आपको कमांड वाले चैप्टर पर, जिस पर आपको कमांड है बेटा, कमांड चैप्टर पर जो है उस पर पूरा का पूरा फोकस करना है सितंबर मंथ में थ्रू द रिवीजन के लिए। जो भी आप रिवीजन करोगे, ध्यान से सुनना, पहले वीकनेस और स्ट्रॉन्ग पॉइंट ढूंढो। वीकनेस वो होगा जो आपने प्रैक्टिस की हो, नहीं आ रहा हो, तो थोड़े दिन के लिए 10 15 20 दिन के लिए, जब तक आपका हाफ ईयरली एग्जाम होता है उसको साइड में रखो बेटा। कमांड चैप्टर पर जो भी आपका कमांड है, 8 चैप्टर 7 चैप्टर जिस पर, उसकी रिगरस प्रैक्टिस करो। इतना प्रैक्टिस कर दो कि उसको फिर बोर्ड में पढ़ने के लिए जरूरत ना पड़े, सिर्फ रिविजन करने की जरूरत पड़े बेटा। उस पर मान लो कि 10 चैप्टर में से आपको 7 चैप्टर पर ही कमांड है, कोई बात नहीं बच्चा, 7 चैप्टर का मल्टीपल रिविजन कर डालो, जितनी मेहनत करनी है कर डालो, क्योंकि बचे हुए जो 7 चैप्टर्स आगे रहेंगे उस पर हम अगले महीने में मेहनत कर लेंगे और 14 के 14 चैप्टर हो जाएंगे। अगर 3 चैप्टर से सवाल आता है तो छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है बच्चा, क्योंकि अभी हमें फोकस इस हाफ ईयरली पर नहीं करना है, टारगेट हमारा रहना चाहिए बोर्ड का, क्योंकि बोर्ड में ही रिजल्ट हमें डिसाइड करेंगे कौन सा कॉलेज अच्छा मिलेगा, कौन सी लाइफ अच्छी मिलेगी। समझ में आ गई बात बच्चा? तो सिंपल सा है, अभी फोकस नहीं, पूरा डिमोटिवेट नहीं, फोकस सिर्फ इतना करना है कि कमांड बनाना है, कमांड वाले चैप्टर पे, स्ट्रांग वाले चैप्टर पे, जो जिसको आपका पूरा कॉन्फिडेंस है इसमें से आ जाएगा तो 0.5 मार्क्स भी कटने नहीं दूंगा या नहीं दूंगी। उसके बाद बच्चा सिंपल सा है, टारगेट सेट करना है अपने आप को कंप्लीट बैकलॉग। सपोज करो कुछ बच्चे ऐसे कहेंगे सर मेरा तो बैकलॉग लगा हुआ है कम से कम 10 चैप्टर में से 6 चैप्टर का, तो आपको एक ही चीज करनी पड़ेगी बेटा, अभी वो समय है कि सिर्फ और सिर्फ आपको टारगेट रखना पड़ेगा क्या, कि मुझे वन शॉट सेशन से, वन शॉट सेशन इस वीडियो हर चैप्टर का मैं खुद लेकर के आ रहा हूँ, हर चैप्टर का खुद ही पढ़ा रहा हूँ। तीन चार, दो सितंबर से हमारी क्लासेस स्टार्ट थी, वन शॉट सब मैं पढ़ा रहा हूँ बच्चा। अगर आपको मैथ्स में कोई भी चैप्टर्स में डाउट है बेटा, मैथ्स में या कहीं पर भी कुछ भी डाउट है, तो सिंपल सा है कि वन शॉट सेशन देखो, कहीं से भी देखो, जहां से भी देखो, लेकिन वन शॉट खत्म करो। जितने भी हैं बैकलॉग लगे हुए हैं उनके वन शॉट लगाओ, उनके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगाओ, प्रैक्टिस दो, क्योंकि बेटा तुम्हें ही करना पड़ेगा, कोई और दूसरा बंदा नहीं करने आएगा। तुम बार बार दिन रात ये रटते रहोगे सर बैकलॉग लगा है, सर बैकलॉग लगा है, सर बैकलॉग लगा है, क्या करें क्या करें, बच्चा हर दिन गुजरता चला जाएगा, हर दिन निकलता चला जाएगा और तुम्हारा बैकलॉग रहेगा ही रहेगा।
इसलिए आज ही बैकलॉग लगा है ना, कोई बात नहीं, दिल पे हाथ रखो, बोलो बैकलॉग लगा ही नहीं, कोई बात नहीं, आज बैठूंगा और आज के आज सारे बैकलॉग खत्म कर लूंगा। खत्म बच्चा। सुबह बैठो, सात आठ घंटे की लगातार स्टडी करो, कितना चैप्टर बचा होगा, तीन चार चैप्टर, इतना ही बैकलॉग लगा होगा, इससे ज्यादा तो लगा नहीं होगा, निपटा डालो बेटा, अगले दिन प्रैक्टिस कर लेना उसकी, या ऐसा नहीं लगता तो तीन चार दिन ले लो, अभी तो समय बहुत है। लेकिन डेली रटने से अच्छा है कि उस पर बैठ जाओ, बैठ जाओ मतलब टारगेट सेट कर लो कि मुझे एक दो दिन में बैकलॉग खत्म करने किसी भी कीमत पर, जब तक खत्म नहीं होगा तब तक सोऊंगा नहीं, जब तक खत्म नहीं होगा तब तक खाना नहीं खाऊंगा। ऐसा अपने आप को टॉर्चर करो, जिद बनाओ बच्चा, जिद बनाओगे तो वो चीज एक दो दिन के अंदर खत्म हो जाएगी, वरना कभी नहीं खत्म होने वाली। तीसरा पॉइंट यहाँ पे, चौथा पॉइंट मैं आपको बता देता हूं बेटा, नोट्स बहुत कंपलसरी हैं। इस September मंथ में इतना आपको कंपलसरी करना ही करना है बच्चा, किसी भी कीमत पर, क्योंकि यहीं से आपका ROADMAP तैयार होगा। आज के पहले आपने क्या किया मुझे नहीं पता बच्चा, लेकिन आज के बाद क्या करोगे इससे आपकी हिस्ट्री बदल सकती है, और हिस्ट्री बदलने के लिए पहले महीने में हिस्ट्री जैसी तैयारी करनी पड़ेगी। आप अपने वीकनेस और स्ट्रॉन्ग पॉइंट को आज ही बैठो खत्म करो कि क्या कौन सा कौन सा चैप्टर स्ट्रॉन्ग है कौन सा नहीं, तुम्हें तो पता होगा ना बेटा, तुम तो पढ़ाई कर रहे हो। अब ये मत बोलना बच्चा कि पूरा पूरा चैप्टर ही वीकनेस है सर, तो इस पर मैं आपकी हेल्प नहीं कर पाऊंगा। इस पर इसका मतलब यह है कि आप अपने आप को अंडर कॉन्फिडेंट फील कर रहे हो, क्योंकि आज इस पूरे पूरी जर्नी में बेटा जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे होंगे, जितने भी 10th क्लास में होंगे, उनमें मैं गारंटी के साथ कहता हूं, चाहे कोई 40% होगा, 50% होगा, 60% होगा या 80%, लेकिन उनका स्ट्रॉन्ग चैप्टर जरूर होगा। बस उनको ये रियलाइज़ करना चाहिए कि मैंने जो पढ़ा है, मैंने जो पढ़ा है उस पर मेरा कमांड है। जब क्वेश्चन लगा ले रहे हो तो आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, स्ट्रॉन्ग चैप्टर है। उसके बाद जो भी जो आ, अगर आपको वीकनेस मतलब कोई चैप्टर वीक लग रहा है और आप टाइम नहीं है बेटा, तो उसको थोड़ा सा 10-15 दिन के लिए साइड रख दो, मत रिवीजन करो। कभी कभार एक दो क्वेश्चंस देख लिया देख लिया कोई बात नहीं, उससे मार्क्स क्वेश्चन में एग्जाम में नहीं आए छोड़ देना, कम मार्क्स आएगा कोई बात नहीं, दिल पे हाथ रखना। सामने प्री बोर्ड है, उसके बाद बोर्ड है, सब में फोर डालेंगे बेटा। उसके बाद टारगेट सेट करो, अगर बैकलॉग लगा हुआ है तो एक ही दिन दो दिन का टारगेट सेट करो, कंप्लीट करो। और तीसरा नोट्स जरूर बनाते रहना, क्योंकि ये नोट्स बेटा आपको बोर्ड में बहुत इंपैक्ट डालेंगे। नोट्स नहीं बनाओगे तो आपकी कुछ भी कोई भी हेल्प नहीं कर पाएगा बच्चा। उसके बाद अब जैसे ही September मंथ कंप्लीट होता है, इतना September मंथ में आपको कंप्लीट करना पड़ेगा बेटा, और अक्टूबर मंथ फिर से हमारी स्टार्ट हो जाएगी वो फेज जब प्रेशर आना स्टार्ट होगा, सोसाइटी का, स्कूल का, बोर्ड का, हर तरफ से आपको प्रेशर मिलेगा। प्लस उसमें छुट्टियां भी बढ़नी स्टार्ट होंगी, घर वालों के अगल बगल शादियां भी स्टार्ट होंगी, डिस्टर्बेंस पैदा होंगे, चारों तरफ से ऐसा लगेगा कि बेटा हम किस फेज में आ चुके हैं। अब तक आपने अपनी लाइफ को पूरी चिल मोमेंट में जी है, कभी बारिश, कभी ये, कभी वो, कभी स्कूल वाले ट्रिप पर ले जाएं, मतलब जम के एंजॉय किया है। लेकिन अब आ रहा है आपका अक्टूबर मंथ, एक ऐसा मंथ जहां से आपकी जर्नी थोड़ी सी स्ट्रिक्ट होने वाली है, थोड़ी सी स्ट्रेसफुल होने वाली है बेटा। उस मोमेंट पर आपको अपने ऊपर बहुत भरोसा रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने अपने ऊपर भरोसा नहीं किया, अगर आपने किसी और पर भरोसा कर लिया, तो आप चाहे कितनी भी मेहनत कर लो बच्चा, उसका रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। इसलिए अपने आप को अंडर कॉन्फिडेंस नहीं जाने देना है, ओवर कॉन्फिडेंस पर रखोगे और अब मेहनत जम के करोगे, क्योंकि स्ट्रेस भी आएगा, सोसाइटी ताना मारेगी, बोर्ड आ गया घूम रहा है, पेरेंट्स भी बोलेंगे बोर्ड में दो ही तीन महीने बचे हैं और पढ़ाई बिल्कुल नहीं कर रहा है, ये हर मोमेंट पर हर चीज़ पर बोलेंगे अरे तू ऐसा खेलने गया था, आधा घंटा भी अगर आप खेलने गए बोलेंगे खेलने गया था, तेरा एग्जाम आ चुका है, एग्जाम आने वाला, बोर्ड का तैयारी बिल्कुल नहीं है। मतलब हर मोमेंट पे टॉर्चर मिलेगा, जहां भी जाओगे सब बोलेंगे बोर्ड आ चुका है ना, जाके पढ़ाई करो। उसके अलावा स्कूल वाले भी पीछा नहीं छोड़ेंगे, ये असाइनमेंट पूरा करो, वो असाइनमेंट लाओ, ये प्रैक्टिकल लाओ, अगले महीने प्री बोर्ड है उसकी तैयारी करो, बहुत स्ट्रॉन्ग चैप्टर बना करके दूंगा, चैप्टर इतना खतरनाक, पेपर इतना खतरनाक दूंगा कि तुम लोग सब सारे फेल हो जाओगे, तुम ये नोट्स बनाकर नहीं दोगे तुम तुम्हारा मार्क्स काट लूंगा। हर एक मोमेंट पे स्कूल वाले भी नहीं छोड़ेंगे बेटा, बेटा तुम्हें टॉर्चर करने से। उस मोमेंट पे भी तुम्हें स्थिर रहना है, सोचना है कोई बात नहीं, सब कर लेंगे। और उसमें भी छुट्टियां बढ़ेंगी बेटा, अक्टूबर में छुट्टियां आएंगी, नवंबर तो भरपूर छुट्टियां दिवालियों की स्टार्ट होगा, अक्टूबर नवंबर, फिर दिसंबर में ठंड, वैसे ही हमारे पास एक्सक्यूजेज रहते हैं, जैन में कोई पढ़ता ही नहीं है क्योंकि टेंशन रहती है अगले महीने बोर्ड है, और उसके बाद पंद्रह फाइव आ जाएगा, समय कैसे निकल जाएगा बच्चा कुछ पता नहीं चलेगा। इसलिए डिसीजंस बना लो कि September और अक्टूबर को फोड़ डालेंगे। अब अक्टूबर की प्लानिंग स्ट्रेटजी क्या होने वाली है ये मैं बता देता हूँ बेटा। देखो अब जो भी, अब जो भी आपने फोकस किया था, जो भी रिविजन्स किया था, जो भी बचे हुए चैप्टर्स हैं, क्योंकि अब हाफ ईयरली मैक्सिमम बच्चों के खत्म हो चुके होंगे, तो अब आपको काम करना है, फोकस करना है बेटा remaining, focus on remaining chapter पर। आपके जो बचे हुए चैप्टर्स है ना, रिमेनिंग चैप्टर्स बोल दो या फिर आपके वीक चैप्टर हैं जो आपने छोड़ रखा है, रिमेनिंग और वीक चैप्टर पर कमांड बनाना स्टार्ट कर दो, उसकी डेली रेगुलर क्लासेस लेनी स्टार्ट कर दो, उस पर प्रैक्टिस करते रहो, साथ साथ में पीछे वाले चैप्टर का रिविजन्स भी करते रहो, क्योंकि ऐसा ना हो मैथ्स में आपको पता है बच्चा कि अगर आप 10 दिन भी किसी चैप्टर से दूर रहते हो तो समझ लेना कि आपका वो 10 दिन वो, वो पीछे वाला चैप्टर्स भी धीरे धीरे आप भूलते चले जाओगे। तो इसके लिए फोकस करना है रिमेनिंग और वीक चैप्टर्स पर, उसके बाद आपको रिविजन्स करना है। पॉइंट नंबर वन ये ध्यान में रखना। पॉइंट नंबर टू की बात मैं करूं बच्चा तो सिंपल सा अब यहां पर आपको फोकस करना है आपके डाउट्स को क्लियर करते चलो कि सर किसी चैप्टर ये कैसे डाउट क्लियर होगा, इस रिवीजन से पता चलता रहेगा कि इसमें कुछ पॉइंट में डाउट है। डाउट को क्लियर करते चलोगे और सिंपल सा है, वो डाउट क्लियर कैसे होंगे, आपको करना पड़ेगा मोर प्रैक्टिस।
और यहीं से बच्चा, यहीं से आप प्रैक्टिस कैसे करोगे, सैंपल पेपर स्टार्ट कर दोगे। सैंपल पेपर और पीवाईक्यूज लगाओ बच्चा, क्योंकि ये आपकी इतनी हेल्प करेगा आपकी प्रिपरेशन में जितना कोई और नहीं कर पाएगा। तुम खुद भी नहीं कर पाओगे अगर तुमने सैंपल पेपर और पीवाईक्यूज को छोड़ दिया तो। लग जाओ अक्टूबर में, फोकस करो सारे के सारे, और उसके बाद डेली बेसिस पर कम से कम 15 से 20 क्वेश्चंस आपको लगाना है हर चैप्टर के बेटा। हर चैप्टर की डेली कम से कम 15 से 20 क्वेश्चंस पेपर लगाने हैं। अगर नहीं लगाओगे तो समझ लेना कि आपकी प्रैक्टिस अधूरी रह रही है, कॉन्फिडेंस आपका कभी नहीं आएगा। वो कॉन्फिडेंस दूर करेगा आपका डेली 15 से 20 हर चैप्टर का क्वेश्चंस लगा। हर चैप्टर का मतलब हर चैप्टर से 15-20 नहीं, दो दो तीन चैप्टर क्वेश्चंस उठाया, हर चैप्टर से दो दो तीन तीन क्वेश्चंस, और टोटल 15 से 20 क्वेश्चंस हर दिन आपको मैथ्स में लगाने हैं, हर दिन मतलब हर दिन। और ये 1 अक्टूबर से आपको स्टार्ट कर देना है बेटा। इन तीन चीज़ों पर फोकस करोगे, इन तीन चीज़ों पर फोकस कर दोगे तो अक्टूबर मंथ में आपका पूरा का पूरा टारगेट कंप्लीट, पूरा का पूरा बुक कंप्लीट। अब बारी आएगी नवंबर मंथ की, जिस नवंबर मंथ में आपके असाइनमेंट्स बढ़ेंगे, असाइनमेंट मतलब प्रैक्टिकल्स बढ़ेंगे, प्री बोर्ड आ जाएंगे, फिर वो पीछे की तैयारी, फिर रिविजन्स होता रहेगा बच्चा। तो पहले September अक्टूबर मंथ में आपको जी तोड़ मेहनत करनी है, क्योंकि इन दो महीनों में जितनी मेहनत कर लोगे वही अगले के तीन महीने का पूरा ROADMAP तैयार कर देंगे। और अगर इन दोनों महीनों को ऐसे ही निकाल दिया बच्चा तो आगे के तीन महीने ऐसे निकल जाएंगे जिसमें आप चाह करके भी मेहनत नहीं कर पाओगे। तो एक्चुअल में अगर मेहनत करनी है, एक्चुअल में अगर पढ़ाई का स्टैंडर्ड बढ़ाना है, तो सिर्फ दो महीने हैं बच्चा, September और अक्टूबर, क्योंकि नवंबर दिसंबर जनवरी तो फिर सोचने में ही निकल जाता है, प्रैक्टिकल में ही निकल जाता है, स्कूल वालों के असाइनमेंट कंप्लीट करने में ही निकल जाते हैं, लोगों के टॉर्चर से टेंशन दूर करने में ही हो जाता है बच्चा। तो इन दो महीनों तुम्हारे पास है, इस पे जम के मेहनत कर लो, ये पूरी की पूरी स्ट्रेटजी प्लानिंग तैयार कर लो। अब बारी आती है नवंबर मंथ। नवंबर मंथ में बेटा ये एक ऐसा मंथ है जिसमें आपको बहुत हैप्पीनेस मिलेगी, क्योंकि छुट्टियां बहुत मिलती हैं बच्चा, स्कूल की छुट्टियां हो जाएंगी, उसके बाद अगल बगल अगल बगल में शादियां बहुत होती हैं, जाने का मन करता है, तो आप थोड़ा सा अपनी स्टडी से दूर हो जाओगे। और यही वो मोमेंट है जहाँ पे आपको किक करना है, यानी अपने आप को पुश करना है, धक्का लगाना है कि बेटा नहीं, इस साल नहीं शादी में जाऊंगा, नहीं जाऊंगी, कोई बात नहीं, इस बार मेहनत करूंगा या मेहनत करूंगी, क्योंकि मुझे अपना फ्यूचर बदलना है, क्योंकि मुझे अपना इतिहास बदलना है, और उसका बदलने की शुरुआत class 10th ही है। इसलिए इस साल नो शादी, नो किसी फंक्शंस में जाना, कहीं पर भी कुछ नहीं जाना, सेलिब्रेशन बंद करेंगे, सिर्फ अपने कमरे में बंद रहेंगे और डिस्ट्रैक्शन से पूरा दूर होकर के सिर्फ पढ़ाई पर फोकस करेंगे बच्चा। तो नवंबर मंथ का पूरा प्लानिंग क्या होने वाला है, अब ध्यान से रखोगे बेटा, अब ध्यान से समझना। पहला नंबर, आपने सितंबर अक्टूबर में जो भी कंप्लीट किया था उसको अब रिवाइज करना स्टार्ट करोगे। One by one daily questions में रिवाइज पहले कॉन्सेप्ट को करोगे और दूसरा बेटा रिवाइज कॉन्सेप्ट एंड 15 से 20 क्वेश्चंस डेली बेसिस पर आप लगाओगे। उसके बाद दूसरा पॉइंट मैंने आपको बताया, सिर्फ सैंपल पेपर और सैंपल पेपर और पीवाईक्यू से प्रैक्टिस करनी है बेटा, क्योंकि टाइम बहुत कम मिलेगा तुम्हें। असाइनमेंट इन सब का प्रैक्टिस सब इतना भर भर के आएंगे ना बच्चा कि तुम्हारे पास टाइम बहुत कम मिलेगा। उन टाइम में बस ये दो काम करने हैं आपको, रिवाइज करने हैं कॉन्सेप्ट को। ये मैं पूरा का पूरा मैथ्स की प्लानिंग बता रहा हूँ बेटा। मैथ्स में गारंटी देता हूँ कि तुम्हारा एक मार्क्स भी नहीं कटेगा अगर ये सभी चीज़ें तैयारी से करना स्टार्ट कर दिया। रिवाइज करो अपने कॉन्सेप्ट को और पंद्रह से बीस क्वेश्चन हर दिन लगाओ। उसके बाद सैंपल पेपर और PYQs at least alternate days पर तो जरूर लगाओ बच्चा। अल्टरनेट डे पर, अल्टरनेट डे पर आपको प्रैक्टिस करनी ही है। एक सैंपल पेपर या पीवाईक्यूज दोनों में से कोई भी एक, जैसे आज लगा लिया, तीन बैठ गए, तीन घंटे का पेपर था तो उसको दो घंटे में बैठे और दो घंटे में जितना भी क्वेश्चंस हुआ उसको कर लिया, बचे हुए एक घंटे का ब्रेक लेकर के अगला भी कंप्लीट कर दिया। मतलब एक सैंपल पेपर एक दिन में तुम्हें खत्म करना है। अब तुम डिसाइड कर लो कि तुम्हें कैसे खत्म करना है, लेकिन एक साथ बैठ करके कम से कम नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन खत्म करने है बच्चा, चाहे वो दो घंटे लगे या तीन घंटे लगे। रिवाइज करो, उसके बाद सैंपल पेपर पीवाईक्यूज अक्टूबर से ही स्टार्ट कर देना। अक्टूबर में चाहो तो वीक में तीन लगा लो, लेकिन नवंबर में आपको अल्टरनेट डे पर लगाना है। और दिसंबर में क्या प्लानिंग रहने वाली है इसके बारे में मैं बता देता हूँ। दिसंबर में आपको सोचना है बच्चा, सबसे सबसे जरूरी बात, क्योंकि यहाँ पे आपके प्रैक्टिकल, अब यहाँ पर दिसंबर में किसी किसी स्कूल में प्री बोर्ड खत्म हो चुके होंगे या प्री बोर्ड चल रहे होंगे, तो उसमें रिविजन्स भी आपको बहुत ज़रूरी होता है करने के लिए। तो रिवाइज प्रैक्टिकल के साथ साथ में सिर्फ एक काम करते रहो बेटा, सैंपल पेपर ज़रूर लगाते रहना। मैं बार बार सैंपल पेपर की क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैं खुद आपको मेहनत करा, ये सब आपको करने की बता रहा हूँ। इसके बाद मैं बताऊंगा कि मैं तुम्हारे लिए ले क्या क्या लेकर के आ रहा हूँ बेटा। सैंपल पेपर और पीवाईक्यूज अब डेली तुम्हें लगाने हैं बच्चा। डेली मतलब डेली प्रैक्टिस करनी है एक सैंपल पेपर और एक। तुम्हें चाहिए कि सर डेली प्रैक्टिस करने के लिए सैंपल पेपर मिलेंगे कहाँ से, वो मैं दूंगा तुम्हें, मैं तुम्हें दूंगा बच्चा, बिल्कुल चिंता मत करना। पीवाईक्यू सैंपल पेपर मिला करके कम से कम तीस पैंतीस सेट तो तुम्हें दे ही दूंगा, और पैंतीस सेट अगर एक महीने में भी डेली, अब ये मत बोल देना कि एक सैंपल पेपर जब मैंने लगा दिया है सर तो उसको दोबारा ना लगाऊं, नहीं बच्चा, लिमिटेड क्लास और अनलिमिटेड प्रैक्टिस किसी चीज की ही तुम्हें परफेक्ट बना सकती है, इतना याद रखना बेटा। तो तुमने अगर एक सैंपल पेपर पिछले महीने लगाया था तो उसमें कुछ तो वीकनेस पॉइंट था, कुछ तो वीक पॉइंट था, कुछ तो वीक क्वेश्चन थे जो तुम्हें नहीं आए थे, जो तुम्हें हेल्प लेनी पड़ी थी, इसलिए उस क्वेश्चन पेपर को फिर से दस दिन बाद फिर से प्रैक्टिस करोगे। यानी अगर तुम्हारे पास बीस सैंपल पेपर भी है ना, तो उस बीस सैंपल पेपर को कम से कम हंड्रेड दिन, सौ दिन ना सही, सौ दिन तो ना सही तुम्हें सत्तर दिन भी लगातार उस बीस क्वेश्चन पेपर की प्रैक्टिस कर ली ना, तो भी तुम्हें हंड्रेड में हंड्रेड मैथ्स में लाने में कोई नहीं रोक सकता बेटा, कोई नहीं रोक सकता। तो दिसंबर का सिर्फ एक मेजर स्टेप रहेगा बच्चा कि तुम्हें दिसंबर में सैंपल पेपर और पीवाईक्यूज को डेली लगाना है बच्चा। और अगर इसके बाद टाइम मिलता है तो हर चैप्टर से, एवरी चैप्टर से, एवरी चैप्टर ऑफ मैथ से कम से कम तीन से पांच क्वेश्चंस डेली हर दिन, चैप्टर वन चैप्टर यानी चौदह चैप्टर हैं, तो अगर इस पे से मैं देख लूं बच्चा, तो अगर इतना भी ना लगा पाओ तो सब मिला करके एवरी ऑल चैप्टर का मिला करके तुम एटलीस्ट तीस क्वेश्चंस भी लगा लोगे। तीस क्वेश्चन ना हो पाया बीस क्वेश्चन भी लगा लोगे, इनफ है बच्चा। दो काम तुम्हें करना है, सैंपल पेपर डेली लगाने हैं और एवरी चैप्टर के तीस क्वेश्चंस करना होगा। अब तुम बोलोगे सर टाइम कहाँ से मिलेगा? बेटा दिसंबर में ना स्कूल बंद हो जाते हैं, तो तुम्हारे पास टाइम ही टाइम है। छः घंटे की नींद लेना चाहिए तो एक दो महीने अगर चार घंटे भी नींद लोगे तो कोई ज़रूरी नहीं है। दिसंबर में एटलीस्ट तुम्हारे कम से कम पंद्रह से अठारह घंटे की स्टडी होनी चाहिए बच्चा। पंद्रह से अठारह घंटे मतलब करना है तो करना है। तो आपको सैंपल पेपर और एवरी चैप्टर के कम से कम बीस से तीस क्वेश्चंस डेली बेसिस पर प्रैक्टिस करनी है। और उसके बाद जब जनवरी आएगी तो बच्चा इस मोमेंट पर ना आपके स्कूल रहेंगे, ना स्कूल के असाइनमेंट रहेंगे, ना कुछ रहेंगे, कुछ भी नहीं बचे रहेगा। सिर्फ तुम रहोगे बच्चे और तुम्हारी प्रैक्टिस और तुम्हारी रिविजन्स रहेंगी, और उसके साथ साथ बोर्ड का टेंशन आएगा, क्योंकि जनवरी मंथ एक ऐसा मंथ होता है जहां पर आपको बहुत सोच सोच के कदम रखने पड़ते हैं, क्योंकि एक दिन भी मिस किया तो समझ जाना कि उस दिन के 24 घंटे नहीं, एटलीस्ट तुम्हारी लाइफ के वो 24 मोमेंट खत्म हो जा रहे हैं। तो इसलिए जनवरी मंथ एक ऐसा मंथ है जहां पर तुम्हारे पास बहुत स्ट्रेस होंगे, बहुत टेंशन होगा बच्चा बोर्ड का, क्योंकि वहां पर लगेगा कि सब कुछ छूटा हुआ है, लेकिन तुम ऑलरेडी तैयार रहोगे अगर तुमने इन चार पाँच महीनों में जो मैंने स्ट्रेटजी बताई है उस पर काम किया है तो। तो जनवरी में सिर्फ और सिर्फ अब आ जाएगी बात आपकी रिविजन्स की, क्योंकि बेटा अब तक आपने रिविजन्स नहीं किया था। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, रिविजन्स थ्रू योर नोट्स। अब समझ लेना, क्लास नहीं देखनी है बेटा, क्लास बंद कर देना, रिवीजन थ्रू नोट्स। जब कभी-कभी मैराथन हो सारे चैप्टरों की एक साथ, चार चैप्टर पांच चैप्टर की, तो उसमें देख सकते हो, कभी एक आध दिन दे दे। रिवीजन थ्रू नोट्स, अब काम आएगा आपका नोट्स, जो आपने नोट्स बनाया है उसमें रिवीजन्स करो प्रॉपर तरीके से, हर चैप्टर का रिवीजन्स करना है, कॉन्सेप्ट जो आपने सीखा है उसके बारे में क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहो। दूसरा, अब यहां पर आपकी स्पीड बढ़ाने के लिए बेटा हर दिन एवरी डे हर चैप्टर से लेकर के कम से कम अब आपको 50 क्वेश्चंस लगाने हैं बेटा। यानी 50 क्वेश्चंस अगर लगाओगे तो सारी के सारे बुक के क्वेश्चंस भी खत्म हो जाएंगे। बार बार रिवीजन करते रहो ना बेटा, बार बार, क्योंकि आपकी स्पीड हो जाएगी ना, बढ़ जाएगी। जब आप पीछे सारे चैप्टर, क्योंकि आपके पास ज़्यादा क्वेश्चन तो होंगे नहीं, बुक के ही होंगे, सैम्पल पेपर के होंगे, वो आपने ऑलरेडी प्रैक्टिस कर रखी है, तो जब उसको बार बार प्रैक्टिस करोगे, बार बार प्रैक्टिस करोगे तो उसमें स्पीड बढ़ जाएगी। तो अब जनवरी मंथ में हर दिन कम से कम पचास सेट का टारगेट रखना है और सैंपल पेपर या पीवाईक्यूज अब बेटा ना वीक में सिर्फ चार चार लगाने हैं, क्यों बता रहा हूं समझ लेना। वीक में आपको फोर सैंपल पेपर तो लगाने ही हैं, लेकिन यहां आपकी ये 50 से 100 क्वेश्चन भी कर लोगे तो भी बहुत अच्छा है बेटा। सैंपल पेपर सिर्फ वीक में चार भी लगाओगे इनफ रहेगा, लेकिन एवरी डे क्वेश्चंस की आपको 50 से 100 टारगेट रखना है कि मुझे इस चैप्टर का मिला करके 50 टू 100 मुझे टारगेट सेट करना है बच्चा। जनवरी खत्म किया, फैब में आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ अपने आप को तैयार करो, अपने माइंड को सेट करो कि मैं तैयार हूं जंग लड़ने के लिए, मैं तैयार हूं अपने बोर्ड एग्जाम को फोड़ने के लिए, मैं तैयार हूं अपने फ्यूचर को बदलने के लिए, मैं तैयार हूं अपने हर उस मुकाम पर पहुंचने के लिए जिसकी शुरुआत class 10 के बोर्ड से होती है। ये आप अपने आप से डिसाइड करोगे, ये आप अपने आप को बताओगे बच्चा। ये तो पूरा का पूरा प्लानिंग मैंने आपको दे दिया है। अब आप पूछोगे सर आप क्या देने वाले हो, तो बेटा मैं जो कराने वाला हूं, देखो मैं आपके साथ तो लगा हुआ हूं हर दिन हर दिन हर दिन शाम को छह बजे क्लासेस Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर हो रही हैं। हर दिन शाम को छह बजे पर जैसी आप डिमांड कर रहे हो वैसा। अभी मैं वन शॉट करा रहा हूं, उसके बाद मैं सैंपल पेपर भी स्टार्ट कर दूंगा। 2024-25 के भी सैंपल पेपर मैं आपको लाइव सॉल्व करवाऊंगा, पूरा तीन घंटे का एक दिन संडे किस दिन बैठ करके बेटा कि कैसी स्ट्रेटजी आपकी होने वाली रहनी चाहिए। लेकिन बेटा मेरा जो टारगेट है, मेरा जो पेड बैच चल रहा है, मैं आपको एक बार बता देता हूं, जस्ट एक वन मोमेंट ध्यान से। अगर आज अगर आज लेते हो बेटा इसको, ये जो आपको इक्कीस सौ रुपये दिख रहा है ना बच्चा, इसमें एक कोड लगाओगे गुरु, क्योंकि ये गुरु 47, 47% ऑफ चल रहा है बच्चा, गुरु 47। तो ये ये जो बैच है ना, इसकी खासियत क्या है मैं अभी बताता हूं बच्चा। ये बैच ना मात्र तेरह सौ नौ रुपए में मिलेगा बच्चा, मात्र तेरह सौ नौ रुपए में। और उसकी खासियत मैं बता देता हूं, ये जो Nipun Batch है ना छह सौ रुपए का, ये भी इसमें इंक्लूड फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। इस Nipun Batch में पंद्रह साल के सैंपल पेपर लाइव करवाऊंगा, जो कि पंद्रह अक्टूबर से स्टार्ट हो रहे हैं। यानी मेरा प्लान तो तैयार है कि मैं अपने बच्चों को क्या क्या करवाने वाला हूं। पंद्रह अक्टूबर से, पंद्रह अक्टूबर से सैंपल पेपर, पंद्रह साल के सैंपल पेपर प्लस एटलीस्ट कम से कम तीन से चार साल के हर साल पूछे जाने वाले जितने भी सेट पीवाईक्यूज के होंगे वो सब मैं इस बैच में करवाऊंगा। और ये बैच इसमें बिल्कुल फ्री है बच्चा। तो मैं कहूंगा Unnati Batch बस ले लो, इक्कीस सौ रुपये आपको दिख रहा है नहीं, अगर आज कल में लेते हो बच्चा तो गुरु 47 यानी टीचर्स डे का स्पेशल हमारे यहाँ गिफ्ट चल रहा है बच्चा, जो कि तेरह सौ रुपये में मात्र अगर दो महीने तीन महीने का भी रिचार्ज की पैसे बचा लोगे तो इसमें सिर्फ इतना ही नहीं कि सैंपल पेपर, इसमें वर्कशीट भी, यानी हर क्वेश्चन हर चैप्टर के most twenty most important of twenty questions, यानी एक चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनमें से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बीस क्वेश्चंस होते हैं उसकी वर्कशीट मैंने लाइव सॉल्व करवाई है, वो वर्कशीट मिलेगी। प्लस इसमें ई बुक मिलेगी बेटा। ई बुक का मतलब एडवांस लेवल क्वेश्चंस, अगर कोई ओलंपियाड की तैयारी कर रहा हो तो उसके लेवल भी मैथ्स की, यानी सारे सब्जेक्ट्स की आपको बुक्स भी अवेलेबल मिल जाएंगी। प्लस ये प्रगति बैच का फीचर्स भी, हैंड रिटन नोट्स और chapter wise recorded video, e books, ये सब आपको फ्री में मिलेंगे मात्र तेरह सौ रुपये में, अगर आज के आज या कल के कल आप ले लेते हो। और मैं अभी लाइव बैच में ही, और मेरा टारगेट है बेटा 15 अक्टूबर से पहले पहले मैं पूरी की पूरी एनसीईआरटी खत्म कर दूंगा। अभी हमने 6 चैप्टर कंप्लीट कर लिया, अभी 8 चैप्टर बचा है। और आज कोऑर्डिनेट ऑफ ज्योमेट्री क्लास हुई है, क्लास होगी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की स्टार्ट हो रही है 7 चैप्टर का। तो अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हो, और बाद में भी ऐसा नहीं कि बेटा अगर आपने अभी लिया तो पीछे का चैप्टर छूट गया तो पढ़ाऊंगा नहीं, नहीं बच्चा, पीछे का चैप्टर्स भी अक्टूबर नवंबर दिसंबर में चलता ही रहेगा। लेकिन September या मैक्स टू मैक्स अक्टूबर के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में मैं पूरी की पूरी बुक खत्म कर दूंगा। 15 अक्टूबर से सैंपल पेपर स्टार्ट हो रहा है, तो अगर 15 अक्टूबर से लगातार तब तक चलता रहेगा, जनवरी तक सैंपल पेपर चलते रहेंगे, पीवाईक्यूज चलते रहेंगे बच्चा। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट की क्लासेस भी मैं आपको प्रोवाइड करता रहूंगा शाम को 6 बजे adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो आप डिसाइड कर लो बेटा कि आपका प्लानिंग क्या होने वाला है, आप डिसाइड कर लो कि आपको कि आपकी तैयारी की जर्नी क्या रहने वाली है, क्योंकि अगर कोई बदल सकता है तो वो आप हो, और अगर कोई अपने मुकाम पर पहुंच सकता है तो वो सिर्फ आप हो बेटा। हम तो सिर्फ एक जरिया हैं। डिसाइड कर लो, जिद बना लो कि मुझे अगले साल जब मैं 2024 का एग्ज़ाम दे करके आऊँ और जब रिजल्ट्स आए तो उसमें उस रिजल्ट से सिर्फ मेरी कहानी ना बदले, मेरी वजह से मेरे पेरेंट्स के भी सपनों को पंख मिल सके। रेस्ट इज योर चॉइस बच्चा। मिलते हैं अगली क्लास में। Bye bye, take care, God bless you, all the best, have a nice day. ख्याल रखिए अपना और अपने पेरेंट्स का भी। जय हिंद।